nitish kumar कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं, किसी भी हाल में एक भी चूक नहीं करना चाहते हैं। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. मुख्यमंत्री nitish kumar लगातार ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं, अपने प्रत्याशियों के लिए चुनाव प्रचार कर रहे हैं। एक तरफ जहां 24 चुनाव के बाद तमाम राजनीतिक पार्टियां जो हैं वो चुनाव प्रचार में लग चुकी हैं, अपने प्रत्याशियों को जिताने के लिए हर एक मंत्र का प्रयोग कर रही हैं, तो वहीं दूसरी ओर nitish kumar की पार्टी jdu और nitish kumar भी इससे पीछे नहीं है। दरअसल आपको बता दें कि मुख्यमंत्री nitish kumar तीसरे चरण के चुनाव प्रचार के लिए मधेपुरा के में कैंप किए हुए थे। 29 अप्रैल से 2 मई की शाम तक मधेपुरा में रहकर तीसरे चरण के पांचों लोकसभा क्षेत्रों में nda उम्मीदवारों के पक्ष में सभाएं और रोड शो किया। चार दिन इस चुनावी प्रचार में उन्होंने 12 सभाएं और 3 रोड शो की है। nitish kumar पहली बार lok sabha chunav में रोड शो भी कर रहे हैं। nitish kumar गुरुवार को शाम को मधेपुरा से patna लौट गए। nitish kumar 29 अप्रैल को patna से मधेपुरा के लिए रवाना हुए थे। पहले दिन nitish kumar 3 जनसभाएं की, अररिया, मधेपुरा और अररिया को एक एक सभा हुई। 30 अप्रैल को झंझारपुर में एक साथ मधेपुरा में 2 सभाएं की। इसके अलावा उन्होंने मधेपुरा और सुपौल लोकसभा क्षेत्र में रोड शो भी किया। लगातार दूसरे दिन 1 मई को nitish kumar ने झंझारपुर लोकसभा क्षेत्र में रोड शो किया। साथ ही उस दिन 3 सभाएं की। इसमें झंझारपुर, सुपौल और मधेपुरा में एक एक सभा शामिल है। 2 मई को सुपौल, मधेपुरा, बेगूसराय लोकसभा क्षेत्र में nitish kumar एक एक सभा की। इस तरह उन्होंने तीसरे चरण की 5 सीटों के अलावा एक सभा बेगूसराय लोकसभा क्षेत्र में की। बेगूसराय में चौथे चरण में मतदान है। मालूम हो कि nitish kumar दूसरे चरण की सीटों पर भी प्रचार करने के लिए 5 दिनों तक मधेपुरा के कैंप हुए थे। इस चरण में सभी 5 सीटों पर nda की ओर से jdu के उम्मीदवार ही लड़ रहे थे। 7 मई को तीसरे चरण के लिए मतदान होना है। तो 7 मई को तीसरे चरण का मतदान होना है और nitish kumar अपने प्रत्याशियों के लिए ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं। nitish kumar patna से 29 अप्रैल को निकले हैं और कल देर शाम patna पहुंचे हैं। इसमें nitish kumar ने ताबड़तोड़ जनसभाएं की हैं, रैलियां की हैं, आम जनता के साथ बातचीत की है। nitish kumar कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं, 24 चुनाव में कोई चूक नहीं छोड़ना चाहते हैं ताकि उनकी एक चूक से ये चुनाव जो है वो भारी पड़ जाए। एक तरफ जहां अपने प्रत्याशियों के लिए जी जान nitish kumar लगा रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर nitish kumar के प्रत्याशी भी लगातार चुनाव प्रचार करते हुए nitish kumar के साथ खड़े नजर आ रहे हैं। एक तरफ जहां मौसम जो है वो भी, अ, बेहाल किया हुआ है, और तो वहीं दूसरी ओर nitish kumar की पार्टी jdu फिर भी पीछे नहीं हट रही है। इस तपसी हुई गर्मी में भी nitish kumar की पार्टी जो है वो जी जान लगाकर चुनाव प्रचार कर रही है ताकि 2024 lok sabha chunav में प्रचंड जीत हासिल हो सके।